नमस्ते, आपका स्वागत है बड़े दुखी मन से, बड़े उदासीनता के साथ AnalytiKa Ayurveda पर। 2 जनवरी 2024 को एक जो नया साल का गिफ्ट मिला माननीय उच्चतम न्यायालय के द्वारा, बड़ा पीड़ादायक है, लेकिन ये होना ही था, क्योंकि 2023 में माननीय उच्च न्यायालय ने जो गवर्नमेंट ऑफ गुजरात के पिटीशन पर जो निर्णय दिया कि नहीं, आयुर्वेदिक चिकित्सा अधिकारियों और एलोपैथिक चिकित्सा अधिकारियों का वेतन समान नहीं हो सकता, उस पर फिर एक रिव्यू पिटीशन आई, उसको भी नहीं माना गया। फिर एक नया फ्रेश पिटीशन की तैयारी एनसीआईएसएम ने की है। इसी बीच ये एक बहुत पुराना मुकदमा 2021 में दायर हुआ है ये सुप्रीम कोर्ट में, और इसका नंबर है ट्वेंटी सेवन टू थ्री, बीस हज़ार सात सौ तेईस, twenty thousand seven two three of the twenty twenty one. इस पर जस्टिस बी आर गवई और ऑनरेबल जस्टिस संदीप मेहता साहब का डिसीज़न आया है, और इस डिसीज़न में इन लोगों ने कहा है कि पर्टिकुलरली ये जो डिसीज़न है उसमें ऐसा इसलिए नहीं आ सकती चीज़ें क्योंकि संदर्भ दिया गया है इस डिसीज़न में वही गवर्नमेंट ऑफ गुजरात के डिसीज़न का। तो गवर्नमेंट ऑफ गुजरात का जो डिसीज़न, उसकी पिटीशन पर जो माननीय उच्चतम न्यायालय ने जो दिया निर्णय, उसी को कोट करते हुए ये रिट पिटीशन मध्य प्रदेश सरकार की अलाउ कर दी गई, और जो विजय कुमार तिवारी जो पिटिशनर थे उनको, उनकी पिटीशन को डिसमिस कर दिया गया। एकदम साफ-साफ लिखा हुआ है क्लॉज नंबर 8 के जजमेंट में कि this court in the case of doctor P A Bhati supra has just framed the following two questions. वो उनमें क्वेश्चंस हैं कि whether different scales of the pay can be fixed or the for different appointment to the same cadre on the basis of the educational qualification possessed by them. ठीक, ये क्वेश्चन था। And whether allopathic doctors and doctors of the undergraduate medicine can be said to be the performing equal work so as to be entitled as equal pay. ये दो क्वेश्चंस थे गवर्नमेंट ऑफ गुजरात वाले केस में। खैर चलिए इस पर आगे और एक बात करते हैं। एक एफिडेविट दिया था गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश ने 23/7/2013 को, एक चार्ट दिया हुआ है जो सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में लिया है, क्लास नंबर 41 में लिया है। ये एलोपैथिक डॉक्टर्स, आयुर्वेदिक डॉक्टर्स, इसमें कुछ बड़ी मज़ेदार, मज़ेदार क्या कहना है, दुखद।
तुलना की गई है। M B B S, M D, P G degree, P G diploma, B A M S, B H M S, M D. फिर चलिए ठीक है, ये कहते हैं कि, अ, required to perform emergency duties, trauma cases, surgery cases and the postmortem, no emergency duty. पता नहीं मध्य प्रदेश में खुशीलाल हॉस्पिटल कैसे चलता है अगर वहाँ आयुर्वेदिक डॉक्टर्स इमरजेंसी नहीं करते, जिसका कि बेड ऑक्यूपेंसी, अ, हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा आ रही है कितने सालों से, और वहाँ की सरकार लिख के दे रही है कि ये लोग, अ, इमरजेंसी ड्यूटी नहीं करते हैं और ये सर्जरी नहीं परफॉर्म कर सकते हैं। फिर एक ये सब सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट का हिस्सा है दोस्तों, इसलिए दुखद है। Have a work in the OPD and, uh, operation theatre, इन्होंने लिख दिया कि नो ऑपरेशन थिएटर। फिर अगला क्लॉज नंबर पे दे रहे हैं कि give IV injections and, uh, ART injections, यहाँ कह रहे हैं कि नॉट अप्लीकेबल, जैसे कि आयुर्वेद वाले आईवी देते ही नहीं है। पांचवा कह रहे हैं कि मेडिसिन्स गिवन आर एलोपैथिक, यहाँ कह रहे हैं वाह बड़ा गजब है। The medicine is based on Ayurveda, for example powder to be taken into the boiled water. ये सरकार का एफिडेविट है। पूरा डोजेस फॉर्म स्वरस से लेके संधान तक और कज्जली से लेकर के भस्म तक की जानकारी किसी को नहीं है मध्य प्रदेश सरकार में। उन्होंने कहा कि बस पानी, गर्म पानी और पाउडर लेते हैं, है ना। और ठीक है, फिर ये बात आगे करते हैं कि main duty is, uh, with the repeated as the emergencies. यहाँ पे कहते हैं कि नहीं, main duty is the just advertised, make people aware about, uh, Ayurvedic treatment and the optimum campus and this, this whether different to this. फिर वही मेला ठेला, अभी भी समझ जाइए आयुर्वेद के लोग कि एडवर्टाइज और अवेयर की ही कोर्ट मान रही है आपको। और फिर कहता है कि nature of treatment that is different, okay nature. आगे देखिए आठवें पॉइंट पर, such doctors not easily available. कौन? एलोपैथी। यहाँ लिख रहे हैं अवेलेबल इन प्लेंटी। आज जरा गिन लीजिए कि कितने एम बी बी एस कॉलेजेस खुले हैं और कितने डॉक्टर्स अवेलेबल हैं। एक और ब-, बड़ी बात क्या करें उसके विशेषण, therefore bond system applicable for getting services at the least 5 year is in village, no such bond is there. नहीं, मुझे कुछ और चीज़ें नज़र आती हैं जिनके बारे में कि हम आपसे बात करना चाह रहे हैं। देखिए इस केस को समझिए, ये 2013 में मध्य प्रदेश से में डॉक्टर विजय तिवारी और लोगों ने मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में एक मुकदमा दायर किया कि हमारी छात्रवृत्ति पोस्ट ग्रेजुएट की स्टाइपेंड बराबर होनी चाहिए एलोपैथी के। उस पर सुनवाई हुई जिसमें कि मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने, मध्य प्रदेश सरकार ने ये मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में एफिडेविट दिया। अब चल एक एक करके चलते हैं। मैं ये पहला प्रश्न पूछना चाहता हूं अपने सभी वरिष्ठ शासन में जो आयुर्वेद के व्यक्ति हैं मध्य प्रदेश शासन में और या चाहे गुजरात शासन में, क्योंकि वहाँ भी यही यही चीज़ें आई थी, जो वहाँ पर निदेशक हैं या जो जो भी लाभ विभाग है जो मध्य प्रदेश शासन का ये एफिडेविट तैयार करता है मध्य प्रदेश सरकार के मुकदमों का, क्या आयुर्वेद निदेशालय के व्यक्तियों में से किसी को उन्होंने कांटेक्ट किया था? और यदि किया था तो किसको किया था? और यदि उनकी सहमति से ये एफिडेविट आया है, क्योंकि ऐसा गवर्नमेंट में एक प्रक्रिया होती है कि जिस विभाग का मुकदमा होता है उस विभाग के प्रमुख से सरकार का सॉलिसिटर जनरल बात करता है, उससे डाटा मांगता है। तो क्या 2013 में मध्य प्रदेश शासन में आयुर्वेद के वरिष्ठ लोगों ने, जो प्रमुख लोग थे, जो निदेशक स्तर पर थे या और भी ऊंचे निदेशालय के लोग थे, उन्होंने इसकी सहमति दी थी? ये गुजरात के लोगों ने भी क्या इसकी सहमति दी थी? या इनसे आयुर्वेद के लोगों को किनारे रख करके, जैसे कि जजमेंट में लिखा हुआ है कि the court set aside the orders of the Madhya Pradesh high court. इतने बुरे एफिडेविट के बाद भी, जो कि तथ्य बिल्कुल नहीं है, माननीय मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय ने यह फेवर में डिसीजन दिया कि नहीं, इन दोनों बच्चों की, अरे मेरा मतलब है कि एलोपैथिक एमडी स्कॉलर्स और आयुर्वेदिक एमडी स्कॉलर्स की पे बराबर होनी चाहिए। Thanks to the honourable high court of the Madhya Pradesh, thanks to the honourable high court of the Gujarat, thanks to the Honorable High Court of the Prayagraj. At the moment, the decision was in the 1991, right? On the basis of which we are getting here equal salaries, the High Court judgment of the Prayagraj. Fine. अब बात यहां पर यह आती है, पहला प्रश्न कि जब ये एफिडेविट जा रहे थे, जब हमारे यूनिवर्सिटी से गया था, जब हम लोगों ने एजेंसी स्कीम का मुकदमा किया था 1991 में, तो सही एफिडेविट विश्वविद्यालय ने दिया था। यहाँ पर सरकारें विरोध कर रही हैं, मध्य प्रदेश की सरकार ने विरोध किया, गुजरात की सरकार ने विरोध किया, और ये दोनों ही सरकार में इस तरीके के एफिडेविट दिए गए जो कि आपत्तिजनक हैं, तथ्यों से उलट हैं, परे हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि क्या ये जो मध्य प्रदेश का राजनीतिक नेतृत्व है, शब्दों पर ध्यान दीजिएगा, मध्य प्रदेश का राजनीतिक नेतृत्व, गुजरात का राजनीतिक नेतृत्व, केंद्र सरकार के राजनीतिक नेतृत्व की विचारधारा के विपरीत चलने का साहस कर रहा है?
केंद्र सरकार का राजनीतिक नेतृत्व तो वो सभी कुछ कर रहा है जो आयुर्वेद और ट्रेडिशनल सिस्टम ऑफ मेडिसिन के विकास के लिए आवश्यक है। यूएस डॉलर 250 मिलियन से global centre for traditional medicine Jamnagar में आ रहा है। आयुष मंत्रालय का बजट छः गुना सात गुना बढ़ा दिया गया है। एक से एक एक्ट्स लगातार पार्लियामेंट के बिजी सेशंस में भी पास हो रहे हैं। तो केंद्र सरकार एक ऐसी विचारधारा से चल रही है जिससे कि आयुर्वेद का समग्र विकास हो, समस्त पारंपरिक चिकित्सा पद्धतियों का विकास हो। वहीं दो सरकारें, गुजरात राज्य सरकार, मध्य प्रदेश राज्य सरकार, जहां दोनों में एक ही राजनीतिक पार्टी का शासन है, क्या वहां का जब ये नेतृत्व है इस तरीके की एफिडेविट केंद्र सरकार की नीतियों के विरुद्ध, केंद्र सरकार तो हर जगह समकक्षता ला रही है, लेकिन राज्य सरकारें, ये दो भाजपा की ही राज्य सरकारें, मैंने राजनीतिक नेतृत्व पर भी बात उठाई है। ठीक है, ब्यूरोक्रेसी तो अपने हिसाब से चल रही थी, लेकिन क्या आयुर्वेद के लोग जो इस गुजरात शासन में हैं, मध्य प्रदेश शासन में हैं, उन्होंने इस एफिडेविट को बनाने में सहमति दी थी? तो क्या उन्होंने फाइल पे, जब ये 2013 में जब चार्ट आ रहा था, किसी गुजरात सरकार के या मध्य मध्य प्रदेश सरकार की ही बात करें अभी, मध्य प्रदेश सरकार के आयुर्वेद निदेशालय में जो निदेशक महोदय बैठे थे, उन्होंने इसकी आपत्ति दर्ज कराई थी कि नहीं, ये एफिडेविट सही नहीं है? क्या मध्य प्रदेश सरकार के राजनीतिक नेतृत्व को ये बात बताई गई थी? तो जब हम हम आयुर्वेद के लोग, जब हम जागरूक नहीं रहेंगे, तो आज देखिए एक दृष्टांत में जस्टिस गवई ने गवर्नमेंट पीछे वाले सुप्रीम कोर्ट पी आर भाटी के केस का हवाला देते हुए दे दिया जजमेंट। मुझे दोनों जस्टिसेस के नाम याद आ रहे हैं, लेकिन मैं जब कोर्ट जस्टिस का नाम नहीं डाली है अपने ऑर्डर में तो मैं भी नहीं कहूँगा जो उच्चतम न्यायालय के, क्योंकि ये परंपरा है कि केस का नाम लिखा जाता है, तो मैं भी उस केस का ही नाम लूँगा कि डॉक्टर पी ए भाटी। मैं भी माननीय उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का नाम नहीं लूँगा। तो प्रश्न ये है कि हम कहाँ सो रहे होते हैं जब ये एफिडेविट आते हैं। संबंधित निदेशालय, आयुर्वेद निदेशालय के निदेशक गण और और भी तथाकथित अमला जो पूरा होता है, चाहे वो मध्य प्रदेश का हो, चाहे वो गुजरात का हो, चाहे वो किसी भी राज्य का हो, अभी तो ये दो ही हाईलाइट हैं। और दुखद बात ये है कि चलिए इतने ख़राब एफिडेविट दिए गए तथ्यों से परे, लेकिन माननीय उच्च न्यायालय मध्य प्रदेश ने इस एफिडेविट को नहीं माना और जजमेंट दिया कि इनको बराबर स्कॉलरशिप दी जाए। ठीक, दे दीजिए। जैसे हाई कोर्ट प्रयागराज ने कहा, यूजीसी ने हम लोगों को दे दिया। लेकिन मध्य प्रदेश सरकार या गुजरात सरकार को क्या आवश्यकता थी कि माननीय उच्चतम न्यायालय में इस जजमेंट्स के खिलाफ अपील करे? तो क्या ये दोहरी नीति का परिचायक नहीं हो रहा है एक राजनीतिक नेतृत्व का? क्या ये दोहरी नीति का परिचायक नहीं हो रहा है राजनीतिक नेतृत्व का? एक स्तर पर केंद्रीय सरकार का राजनीतिक नेतृत्व हर कुछ करने को तत्पर है जो आयुर्वेद के विकास के लिए है, और दूसरी तरफ मध्य प्रदेश सरकार का राजनीतिक नेतृत्व, इसमें तो मुख्यमंत्री का नाम भी याद करने की ज़रूरत नहीं है, माननीय श्री शिवराज सिंह चौहान जी, उन्हीं के ही पीरियड से लगातार चल रहा है, तो उन्हीं के ही सहमति से ये मुख्यमंत्री कार्यालय की तो सहमति या जो भी उस समय मंत्री होंगे उनकी सहमति से ही आया होगा। चलिए, गुजरात सरकार में दो चार मुख्यमंत्री बदले हैं, अभी माननीय भूपेंद्र पटेल साहब हैं, माननीय रूपानी साहब थे, उसके पहले मैडम आनंदीबेन पटेल थीं, तो अब उनमें किसके कार्यकाल में आया है तो मुझे नहीं पता। लेकिन मैं जो अपना विनम्रता से ये जो बात कह रहा हूँ, ये कह रहा हूँ कि इन राजनीतिक नेतृत्व की सहमति के बगैर इतने संवेदनशील मुद्दे पर क्या मध्य प्रदेश सरकार और गुजरात सरकार उच्चतम न्यायालय में हाई कोर्ट के जजमेंट्स के विरोध में आज आ रही है? और फिर नतीजा सामने है, माननीय उच्चतम न्यायालय के किसी भी निर्णय पर टिप्पणी करने का कोई अधिकार नहीं है, न कोई तथ्य है। लेकिन लोकतांत्रिक देश है तो अभी अपनी बात लोग आर्टिकल 370 पर भी रख रहे हैं और भी मुद्दों पर रख रहे हैं। तो मैं तो बड़ा ही न्यायालय के प्रति अपनी आस्था श्रद्धा व्यक्त करते हुए यही कहना चाह रहा हूँ कि न्यायालय तो तथ्यों पर गया, जो एफिडेविट आई उस पर गया। और देखिए, इस पर बड़ा साफ सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट किया है, मध्य प्रदेश हाई कोर्ट पर कमेंट किया है, नॉट कि जजमेंट किया है। उन्होंने कहा है कि जो चार्ट दिए गए उस पर taking into consideration a comparative chart relation to the characteristics of the both these types of the medicine and the not taking into consideration the comparative chart which we have extracted in the paragraph 4 above was the first mistake, was the first mistake committed by the High Court in the impugned order.
ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट कह रहे हैं कि हाई कोर्ट ने ये गलती की कि उन्होंने सरकार के इस चार्ट को ओवर रूल कर दिया। मेरा या सभी का सबमिशन ये है ऑनरेबल कोर्ट को कि हम ऑनरेबल हाई कोर्ट का आभार करते हैं, आभार व्यक्त करते हैं कि उन्होंने इस चार्ट जो कि गलत है उसको नहीं उतनी वरीयता दी और उन्होंने अपना एक निष्पक्ष निर्णय सुनाया कि इनको बराबर का वेतन दिया जाना चाहिए। ठीक है, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट कह रहे हैं कि हाई कोर्ट ने ये गलती की थी, मिस्टेक लिखा हुआ है, मिस्टेक कमिटेड, और इसलिए उन्होंने इस ऑर्डर को स्पंज कर दिया और कहा कि नहीं, ये दोनों डॉक्टर्स बराबर नहीं हैं, इसलिए इनको बराबर नहीं मिलना चाहिए। चलिए, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा, अब इसका इम्पैक्ट ज़रा देख लीजिए। एक चीज़ ऐसे ही विचार में आ रही है कि भाई मैं शिक्षक हूँ, इसको सही भावना में समझिए। सभी शिक्षकों को समान वेतन मिलता है, एक ग्रेड मिलती है यूजीसी के, irrespective of the teacher of faculty of arts, faculty of social science, faculty of science, faculty of agriculture, faculty of commerce, faculty of visual art, faculty of performing art, सबको एक समान वेतन मिलता है। सबके कार्य के घंटे और विधियां और तरीके अलग हैं, विचारणीय है। दूसरी बात, जो एक ये वातावरण बहुत अच्छा क्रिएट हो रहा है आयुर्वेद के लिए, जो ये W H O, N I H, N C C I H, पूरा विश्व इस समय जो आयुर्वेद के लिए आ रहा है, उसमें ये जो डिसीजंस आ रहे हैं ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के, वो कितना इम्पैक्ट डालेंगे यंगस्टर्स पे कि वो नीट में एडमिशन लें, अरे मतलब आयुर्वेदिक कोर्सेस में नीट के थ्रू आए ना आए, आए भी तो पीजी करें कि न करें, ये कितना हतोत्साहित करने वाली स्थिति है। तो एक तरफ हम लगातार अच्छे दिन, सुनहरे भविष्य की कल्पना करा रहे हैं, आयुर्वेद वैश्विक होगा इसकी हम बात कर रहे हैं। इसके लिए हमने आज ही यानी कल 10 जनवरी को आईसीडी 11 नोटिफाई कर दिया, बहुत बड़ी उपलब्धि है। और वहीं पर हम अपने देश में ऐसी व्यवस्था में चल रहे हैं, हम कहते फिर रहे हैं कि नहीं नहीं हम ये दोनों लोग बराबर नहीं हैं, वो भी सरकारें। ऑनरेबल हाई कोर्ट एमपी ने कहा बराबर है, ऑनरेबल हाई कोर्ट गुजरात ने कहा बराबर है, लेकिन मध्य प्रदेश की सरकार और गुजरात की सरकार जो दोनों ही एक विशेष राजनीतिक पार्टी की हैं और केंद्र की सरकार की नीतियों के विरुद्ध जा रही है, वो भी एक विशेष राजनीतिक पार्टी की है। अरे केरल की सरकार अगर विरोध करती, पश्चिम बंगाल की सरकार विरोध करती, तो समझ में आता है कि उनकी पॉलिसीज अलग हैं, लेकिन यहाँ ये तो सोचना होगा और उन संगठनों को सोचना होगा जो सदस्य हैं, जो इस समय आयुर्वेद को बहुत अच्छी दशा दिशा देने के लिए जी जान एक किए हुए हैं। लेकिन आपकी सारी मेहनत एक जजमेंट आने से उतना ही पीछे चली जाती है जितना आप आगे बढ़ते हैं। आप समझ रहे होंगे कि मैं किन संगठनों की बात कर रहा हूं। तो आपकी सारी मेहनत जो आप करते हैं साल भर और आयुर्वेद को लोगों के मस्तिष्क में प्रेरित करते हैं कि हाँ उस बच्चे का एडमिशन हो, वो एक जजमेंट आता है। अब ये 2 जनवरी का, अभी तो 23 के जजमेंट्स के मार्च के और जुलाई वाले जजमेंट्स को अभी हम लोग किसी तरीके से कह रहे थे कि नहीं हम लोग रिट पिटीशन रिव्यू पर सब जा रहे हैं, नहीं कर दिए। अब 2 जनवरी 2024 क्या आवश्यकता पड़ी थी मध्य प्रदेश सरकार और गुजरात सरकार को इस जिस, बहुत कष्ट हो रहा था उनको बराबर वेतन देने में। और ऐसे तो आप कहेंगे कि कोरोना में आयुर्वेद ने ही बचा लिया हम लोगों को। अब इस पर इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन बहुत मन दुखी है, व्यथित है कि यह दोहरी नीति एक ही विशिष्ट राजनीतिक पार्टी की सरकारों का, और ये दोनों ही सरकारें अपने केंद्रीय नेतृत्व की इच्छाओं को चुनौती दे रही हैं। इससे ज़्यादा स्पष्ट क्या बोलूं, केंद्रीय सरकार का नेतृत्व हर जगह, हर प्रतिनिधिमंडल में, हर वैश्विक भ्रमण में ट्रेडिशनल मेडिसिन आयुर्वेद की बात कर रहा है। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने पूरी तरह वातावरण बदल दिया है। आईसीडी 11 आई टेन जनवरी को उन्होंने पूरे हर नीति बदल दी है। हर मंत्रालय को कहा है कि आप आयुर्वेद पर काम करिए, चाहे वो आईसीएमआर हो, चाहे सीएसआईआर हो, चाहे वो कोई भी वैज्ञानिक संगठन है, उसको सबको है कि आप आयुर्वेद पर काम करें। लोग कर रहे हैं, इससे एक माहौल बदल रहा है। लेकिन ये क्या, मध्य प्रदेश की सरकार इसको क्यों नहीं समझी, गुजरात की सरकार इसको क्यों नहीं समझी? मुझे तो ऐसा लगता है ना, क्षमा चाहते हुए कह रहा हूं, कोई कागज पढ़ता नहीं है मंत्रीगण।
जो उनके सामने लाया गया, बता दिया गया, उन्होंने ओके कर दिया। और यहाँ मुझे कहना ही होगा, कहना ही होगा, कहना ही होगा कि इन एफिडेविट्स को तैयार करने में जो उस समय आयुर्वेद निदेशालयों में मध्य प्रदेश सरकार और गुजरात सरकार में जो निदेशक बैठे थे, उनकी भी नैतिक जिम्मेदारी है कि उन्होंने सही तथ्यों को संज्ञान में क्यों नहीं लाया। पंडित खुशीलाल शर्मा का अस्पताल क्या बिना राइट ड्यूटी किए चलता है, जिसके लिए कि एडमिशन कराने के लिए लोग फ़ोन दिल्ली से कराते हैं? अहमदाबाद के अखंडानंद आयुर्वेद कॉलेज में क्या बिना नाइट ड्यूटी के चलता है? क्या विडम्बनाएं हैं ये। चलिए इससे भी जूझी जूझा जाए, अच्छी बातें आएंगी। कोई भी अच्छा रास्ते में ये सब कठिनाइयाँ आती हैं तो अभी आई हैं, देखते हैं फिर। नमस्कार, चिंतन करिए, मंथन करिए।